नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। जनरली हम इस तरह की वीडियो तब बनाते हैं जब कोई फिल्म हमें इतना इम्प्रेस कर देती है कि हम उसकी बात करे बगैर रह नहीं पाते। लास्ट टाइम हमें याद है कि हमने सरपट्टा परंपराई पर वीडियो बनाया था जो कि एक तमिल फिल्म थी। इससे पहले सुराराई पोट्रू और असुरन ने भी हमें काफ़ी इम्प्रेस किया था। और देखिए चारों ही फिल्में तमिल इंडस्ट्री से बिलोंग करती हैं। तमिल इंडस्ट्री की फिल्में डे बाय डे इतनी हार्ट हिटिंग और बोल्ड होती जा रही हैं कि फिल्म कई जगह पर हमें स्पीचलेस छोड़ जाती है। बिल्कुल सेम वैसा ही जय भीम के साथ भी है। फिल्म इतनी कड़वी सच्चाई के साथ हमारे सामने आती है कि इसको डाइजेस्ट करना मुश्किल हो जाता है। और जब आपको मालूम पड़ता है कि ये फिल्म रियल इंसिडेंट पर बेस्ड है, तब सीरियसली उनका पेन और भी ज़्यादा महसूस होने लगता है। जी हाँ दोस्तों, ये फिल्म साल उन्नीस सौ तिरानवे की कुडलोर इंसिडेंट पर बेस्ड है और suriya ने जिस एडवोकेट का कैरेक्टर प्ले किया है वो साहब ये हैं। इनका नाम है जस्टिस के चंद्रू। इन्होंने खुद ही इस केस को डॉक्यूमेंट्री फॉर्म में डेवलप करके फिल्म के मेकर्स को दिया। First of all I would like to congratulate mister Suriya sir, जिन्होंने ऐसी फिल्म में काम करने के लिए हामी भरा। पहले सुराराई पोट्रू और अब जय भीम। suriya सर अपनी चॉइसेस और एक्टिंग से एक ही दिल को बार बार जीतते जा रहे हैं। यार क्या लुक है, लंबे curly hair in a lawyer getup, Suriya sir is looking outstanding. लेकिन सॉरी टू से, यहाँ मुझे जिस एक्टर का काम सबसे ज्यादा पसंद आया है वो है राजा कन्नू का कैरेक्टर, जिसे प्ले किया है के मणिकंदन सर ने। क्या परफॉर्मेंस दिया है, लिटरली आप इन्हें जितनी बार देखोगे उनके दर्द को महसूस करोगे। उनकी एक्टिंग इतनी रियल और पेनफुल है कि आपके हाथों के रोए तक खड़े हो जाएंगे। सीरियसली फिल्म के सीन्स ने मेरे दिल को अंदर से झंझोर के रख दिया। यार इतना ब्रूटल कि मैंने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था। इवन मुझे कोई आइडिया ही नहीं था कि ये फिल्म इस डायरेक्शन में जाएगी। पूरी फिल्म के दौरान जो इंस्पेक्टर है गुरु मूर्ति, जिसे प्ले किया है एक्टर तामिज ने, उनकी एक्टिंग जबरदस्त है और आपको हंड्रेड परसेंट उनसे घिन हो जाएगी। दोस्तों पुलिस स्टेशन के सीन, ओ my God, मेरे पास वर्ड नहीं है कि वे सीन कितने खतरनाक, क्रूर और निर्दयी थे। आप लिटरली सीट से उठ जाओगे। पूरी फिल्म के दौरान मैं यही सोच रहा था कि उन बेचारों को इतना क्यों मार रहे हैं। फिल्म के डायरेक्टर टीजे गनावेल की मैं तारीफ करना चाहूंगा। फिल्म की कहानी भी उन्होंने ही लिखी है। उन्होंने इतनी एक्सट्रीमली वेल मेड फिल्म बनाई है कि आप कहीं पर भी कमी निकाल नहीं सकते। फिल्म ने मुझे अंदर से झंझोर कर रख दिया। जिस तरह उन आदिवासी लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता दिखाई देता है वो सच में बहुत बुरा लगता है। स्टार्टिंग में वे लोग हमें इतने सीधे साधे और प्यारे लोग लगते हैं और जब लास्ट में उन्हीं के साथ ये सब कुछ होता है तो वाकई में दर्द महसूस होता है। फिल्म में संगनी का जो कैरेक्टर है उसे प्ले किया है लिजमन जोस ने। इनकी एक्टिंग को देखो, इसे कहते हैं असली एक्ट्रेस। जिस तरह ये लोग टॉर्चर सहते हैं, सीरियसली आंखों से आंसू आ जाएगा। थाने में औरतों के साथ जिस तरह का सुलूक होता है, सब कुछ इतना क्रूर था कि हल्के दिल वाले लोग देख ही नहीं सकते। राजा कन्नू के साथ जो दो लोग और थे उनको भी बिल्कुल नजरअंदाज किया नहीं जा सकता। वे सब भी तारीफ के काबिल हैं। हर कैरेक्टर ने जबरदस्त एक्टिंग करी है और फिल्म का स्क्रीन प्ले भी काफी स्ट्रांग है। फिल्म कहीं पर भी आपको बोर होने का चांस ही नहीं देगी। ऐसे ही फिल्म को IMDb पर 9.7 आउट ऑफ 10 की रेटिंग नहीं दी गई है। कैथी, असुरन और सरपट्टा परंबरई के बाद एक और मास्टरपीस फिल्म आ चुकी है जिसे आप ज़रूर से ज़रूर देखें। फिल्म को मेरी तरफ से 4.5 आउट ऑफ 5 स्टार। आप इस फिल्म को अपने पूरे परिवार के साथ देखें। धन्यवाद।